कि नमस्कार मैं हूँ सुरेट समान के और आप देख रहें बिंदाजबो बिंदाजबो में हम आज हाजी रहें फिर लेकर एक ऐसा मुद्दा जिस पर बोलना चाहिए क्योंकि पिछले कुछ दिनों से एक ऐसी ख़बर आई है जिस ख़बर के बारे में आकबारों में तो कही पर थोड़ी जगा मिली वो भी कुछ आकबारों में लेकिन ये ख़बर बहुत महतोपूर्ण है देश के सामने बड़ी बड़ी समश्चा है महतोपूर्ण मुद्दो पर पार्लेमेंट बंध होने के साथ साथ देश में आरा जकता का माहौल जैसी स्तिती इसलिए शायद इस मुद्दे को किसी ने जादा गंभीरता से नहीं लिया लेकिन देश के खिलाफ देश के सविधान के खिलाफ और देश के संपरभुता के खिलाफ कही पर अगर कोई मुद्दा आता है तो छोटा बड़ा नहीं होता विरोध विरोध होता है और इसलिए ऐसे मुद्दे को छोड़ना नहीं चाहिए क्योंकि छोटी सी बात ही आगे तारूप इसको प्रस्तुत नहीं क्या होगा लेकिन हम आपके सामने गंभीरता पुर्वक इस मुद्दे को लेकर आ रहें और आपसे भी गंभीरता पुर्वक बेकोफ होकर अपनी राय को इसके बारे में व्यक्त करने के लिए कह रहें जिया मुद्दा है तमिल नाडू में ह राजनेतिक शेत्र में इस मुद्दे को लेकर सबसे ज्यादा मुखर रहे थे लेकिन भारत की महतवपूर्ण बड़ी बड़ी पार्टियों के साथ गड़भंदन के बाद हिंदी को उनका विरोध कुछ मातरा में कम हुआ लेकिन जैसे ही दिल्ली में उनके सियांसन या हिंदी का विरोध का कार खेलना शुरू किया खबर है कपिल सिब्बल जो की मानव संसादन विकास मंत्री है इन्होंने उपमुख्य मंत्री तमिल्डाडू के जो की करोना निदी के बेटे है स्टैलिन इनको कहा कि नवदय विद्यालय पूरे भारत में है हम तमिल्डाडू इंगलिश होगी हिंदी नहीं होगी तो हिंदी को विरोध कर तुए स्टैलिन ने अपनी बात को रखा मजबूर एक तरीके से मजबूरी कहना पड़ेगा देश के कैबिनेट मिनिस्टर कपिल सिब्बल ने इस मुद्दे को फिलहाल थंड़े बस्ते में डाला है और अब त चर्चा का चिंतन का विशे क्यों नहीं हो सकता है क्योंकि देश में कही और हिंदी का विरोध होता है तो चर्चा होती है तमिलनाडू को छूट हम क्यों देंगे तमिलनाडू हमारा है हम तमिलनाडू के है क्योंकि यह भारत का विवाज्जा अंग है लेकिन किसी को हिंदी के विरोध में राजनिती करने की चूट कैसे मिलेगी इसलिए आईए आईए आपके कॉल लेने के पहले नजर डालते हैं मुद्दे पर चाहे नवोदे विद्याले खुले या ना खुले तमिलनाडू को हिंदी कताई मनजूर नहीं जी हाँ तमिलनाडू की करुणा निदी सरकार को सब कुछ मनजूर है लेकिन हिंदी में पढ़ाई मनजूर नहीं तमिल सरकार अपने इस रुख में बदलाब लाने को तयार नहीं है चाहे वहाँ जवाहर नवोदे विद्याले खुले या ना खुले आपको बतादे कि तमिल नाडू देश का एक मात्र ऐसा राज्य है जहां एक भी नवोदे विद्याले नहीं है ऐसे में केंदर सरकार इस राज़े में नवोदे विद्यालों शुरू कराने के प्रियास में थी और इस प्रस्ताव को लेकर तमिल लाडू की राज़े सरकार से बातचीत भी की लेकिन सरकार राजी नहीं अलबता तमिल सरकार नवोदे विद्यालों में सिर्फ अंग्रीजी पढ़ाई को राजी है लेकिन इसके लिए केंद्र सरकार नवोदे विद्यालों को खोलने के नियम और काईदों में बदलाब नहीं करेगी सूत्रों के मताबिक शिक्षा के इस प्रियास को लेकर खुद मानवसं साधन विकास मंत्री कपिल सिबल ने बीते दुनों इस मसले पर करोना निधी के बेटे एवंबराज्ये के उपमुक्य मंत्री स्टॉलिन से मश्विरा किया था लेकिन हल कोई नहीं निकला बताया जाता है कि उपमुक्य मंत्री ने साफ किया है कि वो इस्कूलों में हिंदी भाषा पढ़ाने के पक्ष में कतई नहीं है अगर केंद्र सरकार शिक्षा के प्रियास में है तो वो सरिफ अंग्रीजी में ही पढ़ाही कराने का सोच ले उपमुख्यमंत्री के इस रूप को देखकर कपिल सिबल ने भी तमिलनाडू में जवाहर नवोदे विद्याले खोलने का विचार छोड़ दिया है हाला कि इससे पहले देखा जाता है कि शिक्षा के प्रियास में जूटी सरकार को जनता की साहता नहीं मिलती लेकिन अब खोड किसी राज्य की सरकार का ऐसा विरोज जताना कितना जायज है इससे यही साबित होता है कि राजनयतिक रूटी सेकने के लिए देश के बटवारे के प्रियास में लगे इन नेतों का बंदोबस्त करना अब जरूरी बन गया है यह विरोज जरूरी बन गया है, लेकिन किसी को इसकी जादा परवान नहीं है, हिंदी मीडिया तक को नहीं है, हाला कि हमारे देश में हिंदी का महत्व, कितना महत्वपूर्ण है यह हम जानते हैं, यह देश की प्रथम राजभाषा भी है, इस भाषा ने देश को एकता बना महत्वपूर्ण खटक रहें, उसमें हिंदी का योगदान सर्वस्रेष्ट है, मनोरंजन के साथ बॉलीवड इस भाषा को देश भर में क्या दुनिया भर में लेके गया, और अब दुनिया की दो नंबर की चीन के बाद सबसे जादा लोगों में बोली जाने वाली भाषा ह हिंदी हो गई है, हिंदी व्याकरन के अगर बात करें, तो हिंदी का व्याकरन दुनिया का सबसे सरल्तम और सुस्पष्ट व्याकरन कहा जाता है, हिंदी के बारे में ये भी जगद विक्यात है, कि हिंदी में जो नियम है, उनमें कोई अपबाद नहीं है, ऐसे देश के मेह तो पूरन मंत्रा ले संभाल रहे कपिल सिब्बल के उपर भी ये दबावना दर चाहिए कि वो स्टैलीन को अपनी बात मनवाए क्योंकि ये समयधानिक बात है ये भारत का हिंदी का अधिकार है और हिंदी का ये सनमान भी है मिंदू को विरोध ये इस तरीके से स चुरू कर रहे और जो स्कृन पर नंबर चल रहे इन नंबरों पर आप अपने फोन को कर सकते हैं समस कर सकते हैं एंचर सकते हैं और साथ-साथ में वीडियो मेल भी बेश सकते हैं फेस्बुक और कूट और ट्वीटर पर भी हम उपलब्द हैं सोचल नेटवर्किंग से भी आप अपनी प्रतिक्रिया को सुधर्शन तक पहुंचा सकते हैं एक कॉलर है उनसे बात करते हैं देखते हैं क्या कहते है और हिंदी का विरोध करने वाले और इंग्लीश को वापर नहीं अमरीकी यह ऐसा लगता है कि भूरे लोग हैं तामनारू हिंदुस्तान का एक अ तो हिंदी है तो हिंदी का वापर कालेज खुलना चीए मैं अपिल सिंबल और केंडर्श गवर्मेंट को यह अपिल करता हूँ कि अतामनारू में जावार नारू विद्द्धियाला खुलना चीए सर मेरा नाम साबिरू से माकुला जिला से बुर रहा हूं दनेवाद साबिर भई बहुत अच्छे देश में विबिद्ध भाषा आए अपने आपनी जगा पर साइए यह हमारे विशेश्टा भी है हमारे इसलिए हम कहा जाता है कि विबित्ता के बाद हमारे यहां पर एकता है लेकिन इस विबित्ता में अगर कोई चेद देने का प नमस्ते जी, नमस्ते, सबसे पहले तो मैं आपको बहुत बढ़ाई दूगा कि आप एक ऐसा विशे उठाया है, जो राश्टर के साथ सीधा सीधा जुड़ा हुआ है, और राश्टर की असमीता संपरपुता के साथ खिलवार करने वालों को एक जवाब देने का आपने प्रि प्रिवाब दिया है, तो एक बहुत धग्का सा लगें कि इस से भासा को, हमumbles के मात्री भासा तो कहते ही है, राश्ट वी दरदा जिस को प्रियोग मिलाते हैं, उसी भासा काना, प्रौन के प्रांत के उप्हे मंतरी जिस पर कार कर villagers हैं, उनके लिए घोड़ क्वाई भी की जाने चाहिए ऐसे उप मुख्य मंत्री को पद पर रहने का कोई नैती का धिकार नहीं है जो अपने राष्ट्रिय भासा के विरोध करता हो बिल्कुल क्यों ऐसा होता है आप क्या मानते हैं राजनीती का हिस्सा है कि कुछ मुद्दे राजनीती चलाने के लिए उठाए जाते हैं वो अपना जिस परकार से केंदर में आदीन के मंत्री को बड़ा बेफरमी शे अपने पद से त्याग पत्र देना पड़ा है और कहीं ने कहीं लगा केंदर में जो कांगरे सरकार के साथ इनका गठबंदन था तो साइद कहीं भ्रष्टाचार के मुद्द को लेकर के इनकी जो कुर्षी थी वो डगमगा ना जाए इसलिए उन्होंने अपने वहां की जनता के साथ है एक ऐसा मुद्दा ले लिया जिससे जनता को पने साथ जोड़के के मैं अपने प्रदेश की ये वहां की भासा के लिए संगसरत हूं जनता का ध्यान आक्रष्ट करने के लिए और जनता को अपने साथ जोड़ने के लिए ऐसा किया बिल्कुल राजनीती का यांग है और राजनीती के लिए देश की भाषा देश देश की संप्रभुदा का खिलवार करना आम बात हो गए धन्यवाद कॉल करने के लिए और वे कॉलर हमारे साथ जोड़ने करता हूं कि सब लोग सुर्दर्चन न्यूस देखिए उसके उपर आप निश्य लेते हैं बहुत अच्छे है और इसके लिए मैं बठाऊंगा कि इंदी स्कूलों को मनाई कर रहे हैं क्योंकि अगर आज तो यह बोल रहे हैं कि हिंदू संद्रिया से बाग जाओ बार्तियता और समयधानी कादी कायरो को अब भाषा तो क्यवल हिंदू की ऐसा नहीं है यह बहसा तोसब की और भाषा तो केवल हिंदू की ऐसा नहीं है यह बहुत अच्छी बात कहीं मुंबई से प्रतिकरिया दे रहे थे और बहुत अच्छी बात कहीं एक और पालर हमारे साथ जूटने जा रहे हैं उनसे भी बात करते हैं देखते क्या कहते हैं नमस्कार अलो हाँ लाय में जुड़े हैं बूलिये क्या कहींगे हैं मैं भुपेंद्र सिंग बोला हूं मुंबई से बूली भुपेंद्र जी क्या है सबसे पहले आपको दिन्यवाद देता हूं कि आपने बहुत अच्छा मुद्दा उठाया है और यह जो कुछ राजनेता हैं हमारे देश को भासा के आधार पर पोड़ना चाहते हैं इसलिए मैं चाहूंगा भारत सरकार समेरी अपील है कि हिंदी का विरोध करने वाले ऐसे नेताओं को देश-द्रोही की स्रेणी में रखें उनना सक्षे स्रजा दी जाए बिल्बल बहुत अच्छा देश-द्रोह होता है धन्यवाद कॉल करने के लिए देश-द्रोहों की स्रेणी में रखने की सुजाव यहाँ पर दे रहे हैं और वैसे भी समयधानिक चीजों को विरोत करना ये कही पर भी मंजूर नहीं करना चाहिए